हेलो किसान भाइयों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल अशोक वाटिका और मैं हूं आपका दोस्त अजय किसान। दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि नर्सरी में जो हम अक्सर नाम सुनते हैं कोकोपीट का। कोकोपीट होता है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, कोकोपीट होता है नारियल का बुरादा। नारियल के बुरादे को, और हमें ये मिलता किस फॉर्म में है? एक ब्रिक के फॉर्म में। ये देखिए, ये है हमारे पास कोकोपीट जो कि हमने ऑनलाइन मंगवाया है दोस्तों। ये हमें पड़ा है 300 रुपए की ब्रिक पड़ी पूरी और लगभग 5 किलो वजन है इसका। दोस्तों, इस तरीके से इस शेप में मिलता है, हमें ब्रिक के रूप में मिलता है। देखिए, मैंने पहले भी आपको कई वीडियो में बताया है, कोकोपीट का ब्रिक बोलता हूँ हमेशा। यह वो ब्रिक है दोस्तों। देखिए, इसे मशीन द्वारा कंप्रेस करके यह आकार दे दिया गया है दोस्तों, बिल्कुल एयर टाइट और बिल्कुल ठोस है दोस्तों। ये अभी की हालत में बिल्कुल ठोस है, इसको हम बिल्कुल पत्थर गए तो कम नहीं होगा। अब इसे हम अनपैक करते हैं, देखते हैं कि ये कैसे निकलता है। देखिए, इसके ऊपर एक पॉलीथीन चढ़ी हुई है, इसको हम निकाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से कोकोपीट कंप्रेस करके इस ब्रिक में बदल दिया जाता है। इसको हम कैसे यूज करते हैं दोस्तों? इसको हम भिगो कर यूज करते हैं। इसको 12 घंटे तक भिगो के रखना पड़ता है पानी में। उसके बाद यह बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही हल्का हो जाता है, इसमें नमी हो जाती है। उसके बाद हम इसमें से पानी निकाल करके इसको 2-3 घंटे हवा में सुखा करके फिर नर्सरी के लिए प्रो ट्रे में या डिस्पोजल में या जिस भी तरह के पात्र में आप नर्सरी तैयार करना चाहते हैं उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं। ये दोस्तों एक कोई खाद नहीं है, ये एक मीडिया है जो कि बीज के लिए जो स्थान अंकुरित होने का जो स्थान होता है वो पोरस बनाए रखती है। इसमें ठोसता कुछ नहीं है, सिर्फ ये अभी कंप्रेस करके बनाया हुआ है। देखिए, मैं इसको तोड़ पा रहा हूँ और ये देखिए बिल्कुल बुरादा है। दोस्तों देखिए, अब हम इसे यूज करने वाले हैं। यूज करना आपको दिखाना चाहते हैं। मैंने जैसा कि आपको पहले वीडियो में वादा किया था कि मैं हर अनुभव अपना आपके साथ शेयर करूंगा। और देखिए, हम अब इसे कोकोपीट को कैसे यूज करते हैं, कैसे इसको गलाते हैं, उसका यूज हम आज देखेंगे। आज की वीडियो में मेन टॉपिक हमारा कोकोपीट ही है। कई ऐसे किसान दोस्त हैं जो कोकोपीट को नहीं जानते हैं, नहीं देखा है कभी, कैसे यूज होता है ये भी नहीं पता है। तो मैं आज बताना चाहता हूं कि कोकोपीट के बारे में हमारी जानकारी पूरी हो। दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले बताया कि ये खाद नहीं है, एक मीडिया है जो कि जगह को पोरस बनाए रखता है। बीज जब अंकुरित होता है तो उसमें ज्यादा ताकत नहीं होती है, बिल्कुल हल्के से वो जमीन से बाहर निकलता है। तो उसमें जो हल्कापन होता है, जितना ज्यादा उसके ऊपर हल्कापन रहेगा, अंकुरित होने के चांसेस उतने ज्यादा और उतने हेल्दी पौधा अंकुरित होता है। तो ये उसके अंकुरित होने में मदद करता है, हल्का पदार्थ है, पोरस रहता है, इसलिए। अब देखिए, ये हमारा ब्रिक है। अब इसको एक साथ ऐसे नहीं गला सकते, तो हम इसको तोड़ सकते हैं। देखिए, ये टुकड़ों में देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको कोकोपीट के ब्रिक की मजबूती के बारे में कहा था, हम आम हाथों से इसको नहीं तोड़ पाए तो हमें औजारों की मदद लेनी पड़ी दोस्तों। ईंट और बड़ा पेचकस है ये, जिससे कि हमने इसे तीन भागों में बांट लिया है। देखिए, ये एक भाग है, ये दो और ये तीन। दोस्तों अब इसे हम छोटे छोटे टुकड़ों में ऐसे तोड़ लेंगे, क्योंकि ये वैसे टूटता नहीं है। आराम से तोड़ लेंगे और उसको हम गला देंगे। सुबह जब आप इसको देखेंगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि ये इस तरीके से हैवी हो सकता है या इस तरीके से इतना मजबूत हो सकता है कि एक नॉर्मल हाथों से नहीं टूटा जा सके। लेकिन दोस्तों आजकल मशीनों से इसको इतना कंप्रेस करके बनाया जाता है और इतना पावर से कंप्रेस किया जाता है जिससे कि ये इतना मजबूत हो जाता है। देखिए दोस्तों, अब हमने इसके टुकड़े कर लिए दोस्तों। ये देखिए, ये आखिरी, ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से अभी हम आपको थोड़ी सी मात्रा में ही गला के दिखाएंगे। ये हम ज़्यादा मात्रा के पानी में गलाएंगे क्योंकि इस तगारी में माएगा नहीं, इसलिए हम अभी आपको डेमो दे रहे हैं दोस्तों। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसके टुकड़े कर लिए। और देखिए दोस्तों, इसको गलाने के लिए हमें एक तगारी की या बड़े बर्तन की आवश्यकता होगी अगर आप एक साथ सारा गलाना चाहते हैं। लेकिन अभी हम आपको डेमो दे रहे हैं, इसलिए ये देखिए, एक तगारी ली है हमने, इसमें इसके टुकड़े कर लिए हैं इस तरीके से, बड़े बड़े टुकड़े जो कि पानी को सोख सकें। सुबह हम इसमें से पानी निकाल देंगे और 2-3 घंटे के लिए हवा देंगे। दोस्तों ये देखिए, हम इसमें पानी डालते हैं। पानी की मात्रा आप कितनी भी रख सकते हैं दोस्तों, इसमें कोई लिमिट नहीं है। इसको जितना लेना होगा ये ले लेगा, बाकी पानी हम सुबह इसमें से निकाल लेंगे। और अच्छी तरीके से हम भी हाथों की मदद से इसको प्रेस करके निचोड़ के ही काम में लेंगे, ताकि इसमें हमें सिर्फ नमी मिले, कीचड़ नहीं मिले। देखिए दोस्तों, ये गल रहा है धीरे धीरे। ये देखिए, बिल्कुल एक एक पार्टिकल, एक एक कण अलग अलग हो जाएगा दोस्तों इसमें से सुबह तक, क्योंकि सुबह तक ये पानी चूसता रहेगा। उसको जितने पानी की आवश्यकता होगी उतना पानी ये चूसता रहेगा। और देखिए दोस्तों, एक और खास बात इसकी ये है, पास लाइए कैमरा, एक और खास बात इसकी ये है कि आप देखेंगे कि मैं जो पानी डाल रहा हूं वो दिख ही नहीं रहा है ऊपर कि कहाँ जा रहा है। ये देखिए दोस्तों, इतना मैंने एक मग्गा पानी डाला, गायब हो गया। दोस्तों पानी रोकने की क्षमता बहुत ज्यादा है इसमें। अगर इसमें हम नर्सरी तैयार करेंगे तो बहुत दिनों तक हमें 4-5 दिन तक, 6-7 दिन तक हमें पानी देने की आवश्यकता नहीं रहेगी इसमें। और दूसरी बात यह है कि ये पानी रोकता नहीं है दोस्तों। देखिए, पानी रोकने की क्षमता नहीं है इसमें। तो ये क्या करेगा कि पानी को नीचे जो, जैसे हम अगर ट्रे में लगा रहे हैं तो नीचे ट्रे में छेद आते हैं, और जैसे कि अगर हम किसी डिस्पोजल में लगा रहे हैं तो उसमें भी नीचे छेद करने होंगे, थैली में लगाएंगे तो नीचे उसमें भी छेद करने होंगे। तो उसमें जैसे ही हम ये पानी डालेंगे, जितनी इसको आवश्यकता होगी ये ले लेगा, बाकी पानी दोस्तों नीचे निकल जाएगा, ताकि उससे हमारा बीज सड़ेगा नहीं और हमें ज्यादा से ज्यादा जर्मिनेशन प्राप्त होगा। और ये देखिए दोस्तों, ये फूलता ही जा रहा है। हम इसको और भिगोने में मदद करेंगे इसकी थोड़ी। ये फूलता ही जा रहा है दोस्तों, इसका कोई पार नहीं है, शायद तगारी भी छोटी पड़ जाए इसके लिए। हालांकि बर्तन हमने बहुत छोटा लिया है ताकि हम आपको ठीक से समझा सके दोस्तों। लेकिन इतना पानी डाल दिया मैंने, पर अभी तक तगारी में दूर दूर तक पानी का कोई नामो निशान नहीं है दोस्तों। ऐसा नहीं लग रहा है कि ये ओवरफ्लो होने वाली है, तो पानी दिख ही नहीं रहा है दोस्तों, बिल्कुल पता नहीं कहाँ चला जाता है। देखिए दोस्तों, हमने आपके सामने सिर्फ इतना बड़ा टुकड़ा हमने पानी में गलाया था, और वो देखिए कोकोपीट बहुत फूलता है दोस्तों। ये अगर असली की पहचान कोकोपीट की ये है, अगर कोकोपीट ओरिजिनल आपको मिला है मार्केट से तो कैसे लगेगा आपको पता कि ओरिजिनल है या डुप्लीकेट। कोकोपीट बहुत फूलता है दोस्तों, बहुत फूलता है। इतना सा टुकड़ा पूरी बाल्टी में आ गया दोस्तों, और फिर भी देखिए आप, हल्का नहीं है, खाली पानी नहीं भरा है दोस्तों, अच्छी तरीके से फूल चुका है दोस्तों ये। अब हम इसे 12 घंटे तक रख देते हैं, उसके बाद सुबह इसका पानी निकाल करके आपको दिखाएंगे कि ये कैसा दिखता है दोस्तों गलने के बाद। तब तक के लिए गुड नाइट। दोस्तों सुबह हो चुकी है, आप सभी को सुप्रभात। और जैसा कि मैंने आपको कल बताया था, कोकोपीट की ब्रिक को हमने टुकड़े टुकड़े करके पानी में जो गलाया था, उसके बाद बाल्टी में बहुत फूल चुका था वो बाल्टी, पूरी बाल्टी भर गई थी छोटे छोटे टुकड़े से। अब हमने उसका पानी निकाल लिया है, और पानी निकालने के बाद में देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से गहरे भूरे रंग का, अगर आप दूर से देखेंगे तो काला दिखेगा, ये गहरे भूरे रंग का हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, इसमें नारियल के रेशे भी आपको दिख पा रहे होंगे, ये बड़ा रेशा है। इस तरीके से हम इसको ठीक से कोकोपीट को लेकर हाथों से कंप्रेस करके पानी सारा निकाल लेते हैं, और 2-3 घंटे के लिए हम उसको फिर हवा में फैला देते हैं ताकि ये सही से हो जाए। और इसमें अभी भी देखिए वो दोस्तों, बहुत सी नमी अभी भी बनी हुई है।
ये देखिए दोस्तों, अगर हम अभी इसमें बीज लगाते हैं और अगर एक पूरा दिन या 2 दिन इसमें पानी ना दें तो भी चलेगा दोस्तों, क्योंकि इसमें नमी देखो बहुत, पानी बहुत रोकने की क्षमता होती है। और अब हम इसमें जैसे भी आप नर्सरी तैयार करना चाहते हैं, देसी खाद मिला करके, वर्मी कंपोस्ट मिला करके, वर्मीक्यूलाइट, वर्मी परलाइट मिला करके, या जैसे भी आप सोचते हैं उस तरीके से आप इसमें मिला करके, इसको ठीक से मिला करके और ट्रे भर के, और ट्रे में या डिस्पोजल भर के या थैली भर के, जिसमें भी आप नर्सरी बनाना चाहते हैं उसमें आप इसको उपयोग कर सकते हैं। और ये बहुत ही हल्का है दोस्तों, पता ही नहीं पड़ता कि हाथ में कुछ ले रखा है, और बहुत ही पोरस है, पौधे को अंकुरण क्षमता बढ़ाता है और हमें ज़्यादा से ज़्यादा जर्मिनेशन प्राप्त करवाता है। इसलिए हम कोकोपीट को यूज़ करते हैं। आशा करता हूँ कोकोपीट से जुड़ी सभी जानकारी आपको दे पाया। आगे के लिए वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल आइकन को बजा के ऑल पे क्लिक कीजिए। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, आपके सुझाव दीजिए कमेंट के रूप में और शेयर कीजिए दोस्तों, ताकि ये अनुभव ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को प्राप्त हो सके। फिर मिलेंगे। मैं अजय किसान, धन्यवाद।